तो कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूँ आप लोग अच्छे ही होंगे और हमारी कहानियों से मज़े ले रहे होंगे। तो चलिए फिर शुरू कर दे, शुरू करते हैं आज की इस कहानी सीरीज को। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि माँ दुर्गा माँ दुर्गा का जो वाहन है शेर, वह उनका वाहन बना कैसे। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। और हमेशा की तरह वही, अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी जाइए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमारे सोशल मीडिया लिंक्स को फॉलो कीजिए। और हाँ, और एक बात, अगर आप भी हमें स्टोरी भेजना चाहते हैं तो हमारे इस मेल आईडी पे हमें स्टोरी भेज सकते हैं और हमें इंस्टा पे भी आप स्टोरी शेयर कर सकते हैं। अगर आपकी स्टोरी अच्छी रही तो हम उसे अपनी वीडियो में अवश्य शामिल करेंगे। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। शेर जो है वो माँ दुर्गा का वाहन कैसे बना। शेर के माँ दुर्गा का वाहन बनने की कहानी तब शुरू होती है जब देवी पार्वती घोर तपस्या करके भगवान शिव को पति के रूप में पाने की कोशिश कर रही होती हैं। सालों तक तप करने के बाद माता पार्वती को भोले भंडारी अपनी पत्नी के रूप में अपना लेते हैं।
शांत मृगराज, शांत।
इसी बीच तपस्या की वजह से माँ पार्वती का रंग काफ़ी काला पड़ जाता है।
लगता है बातचीत मेरे
एक दिन ऐसी ही बातचीत के दौरान भगवान शिव माँ पार्वती को काली कह देते हैं। यह बात उन्हें पसंद नहीं आती है और वह नाराज होकर दोबारा तप करने चली जाती है। एक दिन बाद घूमते घूमते एक शेर घोर तप कर रही माँ पार्वती के पास पहुंचा। यानी कि घूमते घूमते एक शेर जो है वो माँ पार्वती के पास पहुंचता है, जो कि माँ पार्वती को तपस्या करते हुए देखता है। उन्हें खाने की इच्छा से वह वह घूम रहा होता है। यानी शेर शेर जो है वो माँ को खाने वाला होता है। माँ को तप में लीन देखकर शेर भी वहीं इंतजार कर रहा था। देवी का इंतजार करते करते सालों बीत गए। शेर माँ पार्वती के तेज की वजह से उनके पास नहीं पहुंच पाता। कोशिश करता और असफलता का हाथ लगने पर दोबारा लौटकर कोने में बैठ जाता। होते होते कई साल बीत गए। माँ के तप से खुश होकर भगवान शिव प्रकट हुए और माँ से मन चाहा वर मांगने के लिए कहा। देवी पार्वती अपना गोरा रंग वापस चाहती हैं। भगवान ने आशीर्वाद दिया और वहाँ से चले गए। वरदान मिलते ही माँ पार्वती नहाने के लिए चली जाती हैं। नहा नहाने नहाते ही उनके शरीर से एक और देवी का जन्म होता है जिसका नाम कौशिकी पड़ा। उनके शरीर से काला रंग भी निकल गया और माँ का रंग पहले की तरह साफ हो गया।
मेरे उद्देश्य की पूर्ति होने वाली है। इससे पहले कि वे लोग यहाँ आए,
इसी वजह से माता का नाम पार्वती पड़ा।
इसी वजह से माता का नाम गौरी पड़ गया। नहाने से, नहाने के कुछ देर बाद माँ की नज़र शेर पर पड़ी। शेर को देखकर, देखते ही उन्होंने भगवान शिव को याद किया और शेर के लिए भी वरदान मांगा। माता पार्वती ने कहा कि हे नाथ, शेर ने सालों से मुझे भोजन के रूप में ग्रहण करने के लिए इंतज़ार कर रहा था। मेरे तप पूरे होने के दौरान यह यह यही था। जितना तप मैंने किया है, उतना ही तपस्या इसने भी की है। इसी वजह से अब मैं वरदान के रूप में इस शेर को मेरी सवारी बना दीजिए। भगवान ने प्रसन्न होकर माता की बात मान ली और शेर को उनकी सवारी बना दिया। आशीर्वाद मिलने के बाद माता शेर पर सवार हो गई और तभी से उनका नाम शेरा वालिए माँ पड़ गया, ठीक है, और दुर्गा भी पड़ गया। तो चलिए आज इस कहानी से हमें पता चल गया कि शेर माँ दुर्गा की सवारी कैसे बनी। और हमेशा की तरह आप अगर इस वीडियो को हमारे यूट्यूब पे देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, फेसबुक पे देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें, शेयर करें। इससे हमें मोटिवेशन मिलता है और हमें इस तरह की कहानी आपके सामने लाते रहते हैं। तो चलिए आज की इस वीडियो को यहीं ख़त्म करते हैं। जय शेरा वाली माँ।